नमस्कार, आप देख रहे हैं Kisan Tak और मैं हूँ आपका दोस्त AnkitSharma. आज इस वीडियो में बात करेंगे देश के मौसम की, तो वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि आपको पता चले आपके प्रदेश के, आपके जिले के, आपके शहर के मौसम का हाल। तो जैसे कि आप लोग सभी जानते ही हैं कि इस समय देश में शीतलहर चल रही है। जी हां, देश के अधिकांश हिस्सों में इस समय ठंड का प्रकोप जारी है, कहीं ठिठुरन है तो कहीं बर्फबारी हो रही है। अगर हम बात करें पहाड़ी क्षेत्रों की, वहां पर जम्मू कश्मीर, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, यहां पर बर्फबारी हुई है जिसका सीधा इंपैक्ट मैदानी इलाकों पर पड़ रहा है। तो आइए जान लेते हैं आईएमडी के पूर्वानुमान के अनुसार क्या है 5 जनवरी 2024 के मौसम का हाल, क्या है अब तक की अपडेट। तो आप देखेंगे कि उत्तर हिमालयी क्षेत्र में बर्फबारी के कारण मैदानी इलाकों में भी मौसम जो है सर्द हो गया है। अगर हम बात करते हैं हिमाचल के प्रदेश के कुछ इलाकों में, और ये जो तमाम ऐसे इलाके हैं जो हिमाचल प्रदेश से जुड़े हुए हैं, यहाँ पर fog की स्थिति, धुंध की स्थिति है, यहाँ पर ठंड है, ठंड का प्रकोप जारी है। अगर हम नीचे आते चले हम देखेंगे पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान के तमाम इलाके, ये जो पूरे ऑरेंज से दर्शाए गए आईएमडी ने, और ये जो टेम्परेचर का जो मानक है ये बताता है कि कोल्ड डे है, यानी कि यहां पर सर्द दिन का मेजरमेंट किया, सर्द दिन का प्रेडिक्शन है। तो यहां पर जो है मौसम दिन ब दिन सर्दी है यहां पर बढ़ती जा रही है। कहां कहां पर? उत्तर प्रदेश के तमाम इलाकों में, राजस्थान के इलाकों में, पंजाब में, चंडीगढ़, दिल्ली, हरियाणा के आसपास। अगर हम बात करें यहां पर fog की स्थिति भी है, साथ ही साथ यहां पर शीतलहर चल रही है। देश के अन्य इलाकों की बात करें, इस उत्तर प्रदेश के कुछ इलाकों में धुंध की स्थिति है, वहां पर भी ठंड है। अगर हम बात करते हैं बिहार की, तो यहां पर भी धुंध की स्थिति बनी हुई है। साथ ही साथ अगर हम बात करें वेस्ट बंगाल, सिक्किम की, तो यहां पर भी धुंध की स्थिति है, ठंड का प्रकोप यहां भी जारी है। सब मेघालय, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा में, तो यहां पर भी ठंड का एहसास लोगों को हो रहा है और धुंध की स्थिति यहां पर भी बनी हुई है, यानी विजिबिलिटी में यहां पर कमी है। झारखंड में भी कुछ इलाकों में बारिश देखी गई है, तेज हवाएं यहां पर चल रही है, थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग की चेतावनी यहां पर दी गई है। अगर हम बात करें मध्य प्रदेश के कुछ इलाकों की, तो यहां पर थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग की चेतावनी है, यहां पर भी कुछ इलाकों में बारिश का पूर्वानुमान है मध्य प्रदेश के कुछ इलाकों में। साथ ही अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश की, अगर आप बात करें 5 जनवरी 2024 की, तो दिल्ली से सटे ग्रेटर नोएडा में रात के समय और सुबह के समय बूंदाबांदी की खबरें आई हैं। तो यानी कि उत्तर प्रदेश के तमाम ऐसे इलाके हैं जहां से बारिश की खबरें आ रही हैं। हालांकि बारिश इतनी तेज नहीं है, लेकिन सर्दी के मौसम में बारिश का आना लाजमी है कि ठंड को बढ़ाएगा, यानी अब जो गलन वाली सर्दी है वो पड़ेगी और लोगों को काफी ये नुकसानदेह भी साबित होती है, खास करके उन लोगों के लिए जो बड़े बुजुर्ग हैं या जो गरीब लोग हैं फुटपाथ पर जो अपना जीवन व्यतीत करते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए साथ ही साथ जो सरकार है, तमाम ऐसे लोकल जो बॉडीज हैं वो रैन बसेरा बनाती हैं। अगर आपके पास कोई भी मकान की सुविधा नहीं है या आप भी ऐसी स्टेशन पे हैं जहां पर आपको कोई होटल वगैरह नहीं मिल रहा है, तो आप भी रैन बसेरे में अपना गुजर बसर कर सकते हैं। तो अगर हम बात करें अन्य क्षेत्रों की, तो मध्य प्रदेश में भी हल्की बारिश का पूर्वानुमान है। साथ ही साथ अगर हम नीचे बात करें मध्य महाराष्ट्र की, तो यहां पर थंडरस्टॉर्म लाइटनिंग की चेतावनी, यानी कि यहां पर भी बारिश होगी। साथ ही उड़ीसा में बारिश होगी। देश के तमाम इलाकों में, तेलंगाना में मौसम साफ है, विदर्भ में मौसम साफ है, मराठवाड़ा में भी हल्की फुल्की बारिश की संभावना है मध्य महाराष्ट्र के इलाकों में। अगर हम बात करें दक्षिण के इलाकों की, साउथ इंडियन कर्नाटका, केरल, तमिलनाडु, पुडुचेरी में हल्की से मध्यम बारिश की चेतावनी है। तमिलनाडु, पुडुचेरी कुछ इलाकों में भारी बारिश भी हो सकती है। वहीं लक्षद्वीप में भारी बारिश की चेतावनी आईएमडी ने दी है। तो ये था पाँच जनवरी के मौसम का पूर्वानुमान। आने जान लेते हैं कि आने वाले चौबीस घंटे में कैसा रहेगा देश में मौसम का हाल। तो छह जनवरी दो हज़ार चौबीस की बात करते हैं तो देश के अधिकांश हिस्सों में अभी शीतलहर का प्रकोप नहीं है, लेकिन आने वाले दिनों में जैसे कि हमने आपको बताया था कि वेस्टर्न डिस्टर्बेंस फिर से सक्रिय होगा, यानी ये जो इंपैक्ट था पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी का, ये जो पश्चिमी विक्षोभ था पुराना वाला, उसके कारण से था, वो सक्रिय हुआ, उसने अपना पूरा काम किया, फिर वो चला गया। लेकिन अब जो दोबारा से कंडीशंस बन रही हैं, दोबारा से सर्कमस्टांसेस जो बन रहे हैं पश्चिमी विक्षोभ के, उस कारण से फिर से एक बार ठंड और बढ़ेगी आने वाले सप्ताह, और जो ठंड का है वो एहसास कराएगा लोगों को। साथ ही साथ पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी की उम्मीद इस पश्चिमी विक्षोभ से और सक्रिय हो जाएगी। अगर हम बात करें उत्तर हिमालय क्षेत्रों की तो यहाँ पर कुछ कुछ इलाकों में बर्फबारी होगी। मैदानी इलाकों की बात करें हिमाचल प्रदेश के तो कुछ यहाँ पर धुंध की स्थिति बनी हुई है। साथ ही साथ पंजाब की बात करते हैं, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली की बात करते हैं, राजस्थान के इलाकों की बात करते हैं, तो ये जो आप ऑरेंज से दर्शाए गए इन इलाकों में तमाम हिस्सों में कोल्ड डे का प्रिडिक्शन है, यानी कोल्ड डे का पूर्वानुमान यहाँ पर है। वहीं रेस्ट राजस्थान की स्थितियों में कुछ राहत मिलेगी लोगों को, लेकिन धुंध की स्थिति यहाँ पर भी बरकरार है। देश के अन्य इलाकों की बात करें, उत्तर प्रदेश में धुंध की स्थिति है, बिहार में धुंध की स्थिति है। अगर हम बात करते हैं पूर्वोत्तर के राज्यों की, वेस्ट बंगाल, सिक्किम, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा, यहाँ पर धुंध की स्थिति है। गैंगटॉक वेस्ट बंगाल में कुछ राहत भरी खबर है, लेकिन उड़ीसा में अभी भी धुंध की स्थिति बरकरार है। इस मध्य प्रदेश में बारिश के साथ साथ ठंड बढ़ेगी, धुंध की स्थिति बरकरार रहेगी। दक्षिण के इलाकों की बात कर लेते हैं, तमिलनाडु, पुडुचेरी, केरल, कोस्टल कर्नाटका और साउथ इंडियन कर्नाटका में यहाँ पर अभी भी बारिश है। कुछ इलाकों में यहाँ पर भारी बारिश है, कुछ इलाकों में हल्की बारिश है। देश के तमाम हिस्से ये जो है मराठवाड़ा, मध्य महाराष्ट्र, यहाँ पर मौसम सामान्य रहेगा, शुष्क रहेगा छत्तीसगढ़ के इलाकों में, लेकिन हल्की फुल्की कुछ कुछ खबरें यहाँ पर बारिश की आ सकती हैं। तो आईएमडी के पूर्वानुमान की वजह से हमने आपको बताया कि देश में आने वाले समय में ये जो इलाके हैं, खासकर उत्तर हिमालय क्षेत्र से लगे हुए इलाके, जम्मू कश्मीर, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, यहाँ पर बर्फबारी होगी, जिसका इंपैक्ट मैदानी इलाकों में भी देखने को मिलेगा। देश के तमाम हिस्से, चाहे वो राजस्थान हो, उत्तर प्रदेश हो, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली हो, बिहार के रीजन हो, मध्य महाराष्ट्र के ऊपर की बात करें हम, मध्य प्रदेश के इलाके हो, यहाँ पर अब इतनी सर्कमस्टांसेस बारिश के तो नहीं बनेंगे, लेकिन 24 घंटे अभी देखने वाले होंगे, क्योंकि आईएमडी का पूर्वानुमान है कि मध्य मध्य प्रदेश के आसपास के इलाकों में हल्की फुल्की बारिश होगी, लेकिन सर्दी लाजमी बढ़ेगी, क्योंकि जनवरी में सर्दी पड़ना लाजमी है और सर्कमस्टांसेस जो बन रहे हैं, जो वेदर के चेंज हैं, तो उस कारण से ये तमाम ऐसे इलाके हैं यहाँ पर बारिश पड़ेगी और कुछ कुछ इलाकों में हल्की फुल्की बूंदाबांदी के साथ साथ मौसम जो है वो करवट और लेगा, यानी कड़ाके की ठंड का एहसास लोगों को और होगा। तो किसान तक, खासकर उन किसान से अपील करता है और जो हमारे देश के नागरिक हैं उनसे अपील करता है कि इस ठंड के मौसम में सुरक्षित रहें, अपने पशुओं का ख्याल रखें। अगर आप ट्रैवलिंग करते हैं तो fog लैम्प का इस्तेमाल करें, अपनी जो गाड़ी की गति है उसका सही तरीके से आप प्रयोग करें। अपनी सीमा में जो जो सर्कु, जो सर्कुलेशन जारी किए जाते हैं, गति सीमा के जो मानक हैं उसके अनुसार गाड़ी आप चलाएं। साथ ही साथ fog लैम्प का इस्तेमाल करें, इंडिकेटर्स का इस्तेमाल करें, उचित दूरी बनाकर चलें हाईवेज पे खासकर, क्योंकि ऐसे में देखा जाता है गंभीर दुर्घटनाएं हो जाती हैं। ओवर स्पीड बिल्कुल भी ना करें, पशुओं का खास ख्याल रखें। सुबह और शाम में जब आप खेत पे जाते हैं तो अच्छी तरीके से अपने को कवर करके जाएं, अपने साथ में टॉर्च लें और स्वस्थ बने रहें और किसान तक देखते रहें। आज की इस वीडियो में इतना ही, बने रहें हमारे साथ, देखते रहें किसान तक। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन दबा दीजिए जिससे कि आपको हमारे चैनल की सारी ताजा अपडेट मिल जाए। खेती किसानी की अगर आप खबरें पढ़ना चाहते हैं तो W W dot Kisan Tak dot in पर भी आप जा सकते हैं। धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।